हेलो फेंट्स, वेलकम बेक टू माई चैनल, फेंट्स क्या आप अपने चहरे के रंग को बहुत तेजी से गोरा बनाना चाहते हैं और क्या आप चाहते हैं कि आपके चहरे का जो कालापन है वो ऐसे गायव हो साई कि कभी आपके चहरे पर दोबारा वापिस लोट कर ना आ पा इसके यूज से आपके चहरे का कालापन कभी भी लोट कर वापिस नहीं आ पाएगा तो चली शुरू करते हैं आज के इसमें स्क्वे को इसे बनाने के लिए आपको इहां पर लेना होगा एक चमच बेसन यानि की ग्राम फ्लोर मातर एक चमच ग्राम फ्लोर ही आपको लेना कोफी पाउडर फिंट देखने में काला जरूर होता है लेकिन यकीन मानी यह आपके चहरे के कालेपन को हमेशा के लिए गयाप कर देगा अब आपको फिंट इसे मिक्स करने के लिए इसमें एड करना होगा रो मिल्क आपको फिंट पहले इसमें थोड़ी सी मातरा में रो मि जब यह पेस्ट अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो आपको इसे अपने फेस के ओपर अपलाई करना है और आपको एक बात का ध्यान रखना है आपको जो पेस्ट बना कर आप तयार करोगे आपको उसे गाड़ा बना कर ही रखना होगा क्योंकि जब हम इसे अपने फेस पर मसाज करेंगे तो इससे बहुत अच्छे से हमारे फेस के ओपर मसाज हो पाएगी इस बिल्कुल इस तरह से आपको अपना फेस्ट बना कर तयार करना है पेस्पैक को बनाने के बाद अब आपको मैं इसको बताती हूँ कि कैसे अपने फेस्पैर अपलाई करना है लेकिन इसते पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्रेब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सबस्क्रेब कर लिए और बाजू के बैल आइकन को भी जरूर दबाएए आपको इस अपने फेस पर अपलाई करने के लिए लेना होगा आधा नीमो आधे नीमो की सहायता से आपको इस अपने फेस पर अपलाई कीजिएगा किस तरह से इसी प्टा थोड़ा सा इसी नीमू को तब लाइए और इसके दरस्त निका लिए और इसके बाद आप इसको ऐसे लगा ये सब pret इसके ओपर पेस्ट, लगा लीजे, अब को करना है आपको करना長ज आपको अपने पीज challenging आप 10 मिनट केओ अर्स्ट करनी हो 10 मिनट के बाद फेंट आप इस अपने face पर ऐसे ही लगा कर छोड़ दीजए गा और उसके बाद फेंट दो मिनट तक लगा रहने देद्ध दो मिनट के बाद नर्मल वोटर से अपने चहरे को वोश कर लीजए और उसके बाद देखिए कि आपके चहरे का जो कालपण है वो हम अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंड चेयर कीजिए और जाते जाते चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर लिजे बाइबाइब फेंड्स